Hello everyone, welcome to our YouTube channel Luminous Classes. Today I, I am going to discuss heating effect of current और joule's heating effect. आज हम लोग जो है heating effect of current और joule's heating effect को डिस्कस करने वाले हैं। यानी जो है हम लोग जो है करंट का जो है heating effect देखेंगे, है ना। जब किसी कंडक्टर से करंट पास होगा तो उस कंडक्टर का जो है क्या होगा, है ना, उस कंडक्टर के स्टेट में क्या चेंजेज आएगा, उस चीज़ को हम लोग आज देखेंगे, है ना। तो देखिए, जब आप लोग जो है ऐसा फील भी किए होंगे, जब कोई भी जो है इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट या इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस बहुत ज़्यादा देर तक हम लोग यूज करते हैं तो वो आपका क्या हो जाता है, हीट हो जाता है, वो गर्म हो जाता है, है ना। वो गर्म क्यों होता है? क्योंकि जब हम लोग जो है उसको यूज में यूज करते हैं तो उस समय जो है उससे करंट पास कर रहा होता है, है ना। करंट पास कर रहा था क्योंकि वो एनर्जी कंज्यूम करता है तो उसमें करंट है ना, तो करंट उससे क्या होता है, पास होता है। तो करंट पास होगा तो कोई भी जो है कंडक्टर वो क्या हो जाता है, गर्म हो जाता है। तो इसी इफेक्ट को जो है, करंट का heating effect को जो है हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, देखेंगे कि जो है अगर टी सेकेंड के लिए जो है कितना हीट प्रोड्यूस होगा। अगर मान लीजिए कोई मोटर है, है ना, मोटर ही है, अगर एक घंटा तक जो है उसको जो है यूज करें, है ना, आ, तो वो उसमें जो है हीट प्रोड्यूस कितना होगा, तो उसके लिए फार्मूला क्या होगा, कैसे हम लोग कैलकुलेट करेंगे, तो उस चीज़ पे आज हम लोग उस चीज़ को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे तो एक रजिस्टर हम लोग ले लिए, है ना, जिसका वैल्यू आर है। रजिस्टर मतलब यहाँ पे देखिए कि कोई ना कोई जो है इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है और उस इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस का जो रेजिस्टेंस है वो क्या है, आर है। जनरली हम लोग जो है इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को जो है सिंबॉलिक तौर पे नहीं दिखाते हैं, तो उसका जो है हम लोग करेक्टरिस्टिक्स ले लेते हैं और रेजिस्टेंस के टर्म में, तो रेजिस्टेंस से ही जो है इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को हम लोग क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। तो रेजिस्टेंस आर है और पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे क्या है, भी है। तो आ, हम लोग जैसा कि जानते हैं आ, इसमें जो है इलेक्ट्रॉन का जो फ्लो होता है, है ना, from negative terminal to positive terminal, और यहाँ पे जैसे ही इलेक्ट्रॉन आपका आएगा, है ना, पॉजिटिव टर्मिनल पे, तो इस सेल को उस इलेक्ट्रॉन पे क्या करना पड़ता है, वर्क करना पड़ता है ना। यानी ये जो सेल है या बैटरी का भी बोल सकते हैं, ये जो है उस इलेक्ट्रॉन पे क्या करेगा, वर्क करेगा और इलेक्ट्रॉन को जो है कहाँ से कहाँ पहुँचा देगा, पॉजिटिव टर्मिनल से ले जाके निगेटिव टर्मिनल पे पहुँचा देगा। Electric current के कंसेप्ट में ये चीज़ हम लोग देखे थे कि जो है आप, क्योंकि देखिए यहाँ इलेक्ट्रॉन आएगा, निगेटिव चार्ज है, वो अपने आप तो इधर जाएगा नहीं, क्योंकि ये भी निगेटिव टर्मिनल एक दूसरे को रिपेल करेगा, तो यहाँ पे क्या होगा, बैटरी को जो है उस निगेटिव चार्ज पे यानी इलेक्ट्रॉन पे वर्क करना पड़ेगा। और वर्क कैसे कहाँ से कहाँ तक लेके जाएगा, फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल से उसको लेके कहाँ जाएगा, निगेटिव टर्मिनल। फिर इलेक्ट्रॉन जब यहाँ री एंटर कर जाएगा निगेटिव टर्मिनल पे, फिर जो है वो कंटिन्यूसली मूव करते रहेगा। तो देखिए जैसे, तो इसका मतलब ये है कि जो वर्क है, है ना, से वर्क डन बाय सेल है ना, उससे क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो चार्ज है, उसका जो है एनर्जी क्या हो जाएगा, बाहर जाएगा, है ना। सेल जो है चार्ज पे वर्क करेगा, जिसके वजह से जो है सेल का जो है एनर्जी घटेगा, तो चार्ज का एनर्जी क्या होगा आपका, बढ़ेगा। तो वही जो, जो बढ़ा हुआ एनर्जी है चार्ज में, वो एनर्जी जो है रेजिस्टेंस के अक्रॉस हीट में अपीयर हो जाएगा, है ना। रेजिस्टेंस में, रेजिस्टेंस के अक्रॉस हीट में अपीयर हो जाएगा। तो पहले हम लोग जो है स्टेटमेंट इसका लिख लेते हैं, जो heating effect of current, यानी करंट का heating effect, या इसी को joule's heating effect कहते हैं, क्योंकि जो है इस फेनोमेना को जो है सबसे पहले ऑब्जर्व जूल साहब किए थे, इसीलिए उसके नाम पे इसको joule's heating effect कहते हैं। तो देखिए इसमें क्या है statement, when a current pass through electric conductor, when a current pass through electric conductor, it becomes hot, it becomes hot and its temperature, and its temperature starts rising. When a current pass through electric conductor, it becomes hot and its temperature is, it starts rising. This is known as heating effect. This is known as heating effect. इसी को जो है हम लोग joule's heating effect, दोनों सेम ही चीज़ है, है ना, या joule's heating effect, है ना। अब देखिए जो है अगर किसी कंडक्टर में करंट हम लोग पास कराते रहेंगे तो वो हॉट हो जाता है ना, और उसका टेम्परेचर, आ, राइज होना स्टार्ट हो जाता है, जिस फेनोमेना को, जिस इफेक्ट को हम लोग heating effect बोलते हैं, heating effect of current या joule's heating effect. अब देखिए हम लोग क्या बोले थे कि जो है अगर मान लीजिए कि जो है, आ, इस वायर में है ना जो है आपका जो है इस सर्किट में क्यू चार्ज फ्लो हो रहा है ना, तो मान लीजिए यहाँ क्यू चार्ज आया और ये सेल जो है या बैटरी भी बोल सकते हैं, इस क्यू चार्ज पे वर्क किया और इसको जो है पॉजिटिव टर्मिनल से जो है कहाँ ला के रख दिया, निगेटिव टर्मिनल पे, है ना। तो कितना वो, तो हम लोग क्या लिखे हैं इसके लिए, work done by cell, work done by a cell, ये क्या हो जाएगा क्यू इंटू we, है ना। Work done by a cell, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं क्यू इंटू we, क्योंकि चार्ज जो को जो है देखिए पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, वी वोल्ट है, है ना। सेल जो वर्क कर रहा है, है ना, किस पोटेंशियल डिफरेंस के अक्रॉस में कर रहा है, we potential difference के अक्रॉस में, है ना। तो इसीलिए जो है वर्क डन बाय सेल वो आपका क्या हो जाएगा क्यू इंटू we, है ना। हम लोग वहाँ देखे थे पर work done by external agent, जिसको potential energy भी बोले थे, electrical potential energy क्या होता था, work done by external force, और वो हमारा क्या फार्मूला क्या आता था, Q into delta V. Delta V वहाँ पे क्या था, W equal to Q into delta V. Delta V हमारा क्या था, पोटेंशियल डिफरेंस, और यहाँ पे डेल्टा we हमारा क्या है, वी है, डेल्टा we क्या है, वी है। तो हम लोग यहाँ लिख, तो इसके जगह पे तब हमारा वर्क डन क्या हो जाएगा, क्यू इंटू we, और यही जो हमारा क्या हो कहलाएगा, potential energy, है ना। तो इतना अब जो है work done by a cell, है ना, ऑन चार्ज क्यू भी कर लीजिए, है ना, ऑन चार्ज क्यू, तो वो क्या हो जाएगा क्यू इंटू, यहाँ लिख देते हैं क्यू इंटू we. और यही जो है ये जो इससे जो है क्या होगा, जो आपका चार्ज है उसका एनर्जी क्यू इंटू we से क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। यानी जो है ये जो क्यू चार्ज है उसके पास जो है अब इंक्रीज्ड एनर्जी कितना है, क्यू इंटू we, उसका जो है एनर्जी क्यू इंटू we से इंक्रीज हो गया। अब देखिए यहाँ पे तो यही जो, जो इंक्रीज एनर्जी है चार्ज का, वही जो है इस रजिस्टर के अक्रॉस जो है हीट में जो है क्या हो जाएगा, अपीयर हो जाएगा, है ना। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, आ, the energy of charge increased by increased by Q into V, और this increased energy, this increased energy, this increased energy appears as a heat across the resistor, across the resistor. यानी हम लोग क्या कह सकते हैं, heat H equal to U equal to क्या हो जाएगा, Q into V, Q into V। अब देखिए, अगर मान लीजिए कि जो है इस सर्किट में I current flow हो रहा है ना, ये जो है आपका जो है बैटरी है, जो एक्सटर्नल पावर सोर्स है, ये I current अगर सप्लाई कर रहा है तो यहाँ से जो है हम लोग लिख सकते हैं current I equal to V by R, यानी V equal to हम लोग लिख सकते हैं I R, है ना। और कितना चार्ज और करंट को I equal to, अगर मान लीजिए Q charge T second में फ्लो हो रहा है ना, T second में Q charge flow हो रहा है, तो I equal to हम लोग यहाँ जो है और क्या लिख सकते हैं, Q into T, तो यानी Q equal to यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, I into T। अब इन दोनों को जो है रख दे, है ना, पुट the value of, इसको जो है हम लोग इक्वेशन ए मान लेते हैं, put the value of V and Q in equation A, in equation A, A में जो है हम लोग जो है V और Q का वैल्यू पुट कर दें तो हमारा क्या हो जाएगा, देखिए H equal to U equal to Q into V, तो Q हमारा कितना है I into T, तो ये हो गया I into T, और V हमारा कितना है I into R, तो यहाँ से देखिए हमारा क्या हो गया I square R into T। T second में कितना हीट प्रोड्यूस हो जाएगा I square R into T। अब हम लोग जो है ये I के फॉर्म में है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं फॉर सेम रेजिस्टेंस और टाइम के लिए जो है हीट जो है कैसे डिपेंड करेगा, H directly proportional क्या हो जाएगा I square, H आपका क्या है और अगर करंट मान लीजिए दो रजिस्टर है, दोनों में करंट सेम है, है ना, और सेम टाइम के लिए हमको जो है हीट देखना है कितना प्रोड्यूस हुआ, तो हम लोग क्या ऑब्जर्व कर पाएंगे कि जो रजिस्टर ज़्यादा है उसमें हीट प्रोड्यूस आपका क्या होगा, ज़्यादा होगा, और जिस रेजिस्टेंस का वैल्यू जो है कम है उसमें जो है हीट प्रोड्यूस आपका क्या होगा, कम होगा। अगर करंट सेम है तो हीट प्रोड्यूस जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आपका आर होगा, यानी जिस रेजिस्टेंस का वैल्यू ज़्यादा होगा उसमें हीट क्या होगा, ज़्यादा हो प्रोड्यूस होगा। अगर देखिए आर और टी कांस्टेंट हो तो अगर करंट का वैल्यू को डबल करेंगे, है ना, आई को अगर डबल करेंगे तो हीट प्रोड्यूस वो क्या होगा, फोर टाइम्स हो जाएगा। अब इसी को हम लिखना चाहते हैं आ, इसके टर्म में, वी के टर्म में, है ना। तो एच इक्वल टू यहाँ पे हमारा क्या है, I square R into T. I को हम लोग क्या लिख सकते हैं, we by are, तो ये है ना we by are का होल स्क्वायर हो गया इंटू are into T. तो यहाँ से ये देखिए क्या हो गया, V square by R square into R into T. तो ये आर और ये आर कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, V square by R into T, है ना। जैसे मान लीजिए पैरेलल कॉम्बिनेशन वगैरह रहेगा तो वहाँ पे जो है हम लोग जो है आ, हीट प्रोड्यूस निकालेंगे इस फार्मूले से, V square by R into T के फार्मूले से। कोई दिक्कत इसमें? अब हम लोग आते हैं, अच्छा एक क्वेश्चन करते हैं छोटा सा। देखिए एक, एक जो है बैटरी है आ, जिसका पोटेंशियल डिफरेंस है थ्री वोल्ट, यानी E M F three volt है, और रेजिस्टेंस इसका फोर ओम है, और इस सर्किट में जो है आ, तीन सेकेंड तक जो है तीन सेकेंड तक करंट का फ्लो हो रहा है। तो तीन सेकेंड में कितना हीट प्रोड्यूस होगा ये हमको निकालना है ना। Find heat produce, find heat produce in three second. तो तीन सेकेंड में कितना हीट प्रोड्यूस होगा ये हमको निकालना है। तो देखिए क्या हो जाएगा हमारा फार्मूला, एच इक्वल टू क्या होता है, V square by R into T, है ना, क्योंकि यहाँ डायरेक्ट पोटेंशियल दिया हुआ तो इसलिए उस फॉर्म में हम लोग लिख ले, नहीं तो हम लोग वैसे भी कर सकते थे, I equal to V by R, I निकालना पड़ता। यहाँ डायरेक्ट पुट कर देंगे, वी के जगह हम लोग क्या लिखेंगे, थ्री का स्क्वायर और आर हमारा कितना है फोर और टाइम कितना दिया हुआ थ्री सेकेंड। तो ये सॉल्व कर लें तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री थ्री जा nine into three divided by four, नौ तिया सत्ताईस, twenty seven divided by four, है ना। और हीट है तो हीट इसका यूनिट क्या हो जाएगा, जूल्स, है ना। ज-, कोई भी एनर्जी का यूनिट क्या होता है, जूल। तो यहाँ पे हीट भी आपका क्या है, एनर्जी का ही एक फॉर्म है, तो इसका भी यूनिट क्या हो जाएगा आपका, जूल। तो कितना हो जाएगा, twenty seven by four joule. अब हम लोग आते हैं इलेक्ट्रिक पावर पे। अच्छा, एक बात ये, ये जो है हीट प्रोड्यूस हो रहा है, यानी जो है हीट के रूप में जो है हमारा एनर्जी की जो है वेस्ट हो रहा है, या कहीं कहीं पे इस एनर्जी को हम लोग यूज भी करते हैं, तो हम लोग जो है एप्लीकेशन ऑफ heating effect भी देखेंगे, है ना। कभी-कभी जो है ये जो हीट प्रोड्यूस हमारे लिए जो है बेनिफिशियल है, और कभी-कभी ये हमारे लिए जो है, है ना, आ, डिस-, हमारा, हमारे लिए ये डिसएडवांटेज भी है, कभी-कभी हमारे लिए ये एडवांटेज भी है। तो इसको जो है हम लोग एप्लीकेशन ऑफ heating effect में देखेंगे कब ये हमारे लिए एडवांटेज है और कब ये हमारे लिए डिसएडवांटेज। तो ये हीट वो सेल देखिए, जो आपका सेल है यानी बैटरी है, वो चार्ज पे क्या कर रहा है, वर्क कर रहा है। तो यानी सेल का एनर्जी जो है क्या होगा, वो धीरे-धीरे कम होगा। तो सेल के अंदर हमारा कौन सा एनर्जी रहता है, केमिकल एनर्जी रहता है, है ना। तो सेल का जो है कि यानी जो है जो हीट जो एनर्जी जो हमको मिल रहा है या क-, किसी रजिस्टर के अक्रॉस जो है जो हीट एनर्जी वो प्रोड्यूस हो रहा है, तो वो किसके कॉस्ट पे हो रहा है, chemical energy of the cell के कॉस्ट पे हो रहा है। यानी जो है जो आपका सेल है वो एनर्जी को जो है क्या कर रहा है, उससे केमिकल एनर्जी ट्रांसफ़र होके हीट में कन्वर्ट हो रहा है। तो यानी हम लोग जो है एक लाइन यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं, है ना, heat energy heat energy appears across a resistor, heat energy appears across a resistor at the cost of, at the cost of chemical energy of battery, at the cost of chemical energy of battery या सेल भी बोल सकते हैं, और सेल। अच्छा, एक क्वेश्चन ये है, क्या सेल जो है सिर्फ, अ, जो है, आ, यही हीट अपियर के ही काम में आता है? सेल जो है अपना एनर्जी जो है, यानी सेल जो है वर्क सिर्फ हीट को ही प्रोड्यूस करने के लिए करता है ना, क्या हमेशा यही करता है? सेल, सेल जो भी है, है ना, सेल या बैटरी आपका जो है जो एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है, क्या सिर्फ हीट एनर्जी ही प्रोड्यूस कर रहा है और कोई काम नहीं करता? तो ऐसा नहीं है ना। आपका जो सेल जैसे मोटर है ना, मोटर को जैसे हम लोग स्विच ऑन करते हैं तो स्विच ऑन करते हैं तो क्या होता है, पहले जो है वो, वो उसका स्पीड जीरो रहता है ना जब स्विच ऑफ रहता, और धीरे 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 मोटर का स्पीड क्या होता, बढ़ता। मोटर का स्पीड बढ़ने का मतलब उसका काइनेटिक एनर्जी का बढ़ना। और आप देखे होंगे आ, कुछ समय के पश्चात जो है उसका काइनेटिक एनर्जी जो है क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है, यानी आपको काइनेटिक एनर्जी उसका क्या हो जाता है, फिक्स हो जाता है मोटर का। तो जब काइनेटिक एनर्जी यानी चेंज होना बंद हो जाता है आफ्टर सम टाइम, तो जब काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं हो रहा है तो उस समय जो है सिर्फ और सिर्फ जो है बैटरी का जो केमिकल एनर्जी वो किसमें जो है काम आएगा, और फ्रिक्शन को ओवरकम करने में, है ना। तो इसीलिए जो है देखे होंगे आपको जो है मोटर जो है कि वही फ्रिक्शन को ओवरकम करते हैं ना, फ्रिक्शनल फोर्सेस के वजह से ही जो है मोटर में क्या आता है आपका हीटिंग, हीट होता है, वो गर्म हो जाता है। तो स्टार्टिंग में जो है आपका जो है सेल जो वर्क करता है ना, तो काइनेटिक एनर्जी यानी स्पीड ऑफ मोटर वो इंक्रीज होता है, लेकिन आफ्टर सम टाइम जो है आपका जो है मोटर का स्पीड क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है। और सिर्फ और सिर्फ जो भी जो है आपका सेल का एनर्जी जो है अब कंज्यूम हो रहा है वो किस पर्पस के लिए हो रहा है, फ्रिक्शन को ओवरकम करने के लिए, है ना। और फ्रिक्शन को ओवरकम और फ्रिक्शन के वजह से ही जो है ना आ, क्या होगा, हीट प्रोड्यूस होगा मोटर में। अब हम लोग आते हैं इलेक्ट्रिक पावर।
है ना। इलेक्ट्रिक पावर, पावर पढ़े होंगे नाइन्थ में, rate of doing work is called power, है ना। कार्य करने की, आ, कार्य करने की दर को हम लोग क्या कहते हैं, पावर कहते हैं। मान लीजिए कि, आ, दो बंदा है, है ना, सेम काम को दो बंदा जो है एक सेम काम कर रहा है, दो बंदा है, और एक जो है उस काम को दो घंटे में कर रहा है, लेकिन दूसरा बंदा उस काम को जो है चार घंटे में कर रहा है। तो हम पूछेंगे कि किसका पावर ज़्यादा है, तो आप कहेंगे जो कम समय में काम कर रहा है, है ना, जो दो घंटे में काम कर रहा है उसका पावर क्या है, ज़्यादा है, यानी वो फास्ट काम कर रहा है। यानी पावर जो है एक्चुअली आपको ये बताता है कोई भी काम जो है कितना फास्ट या स्लो हो रहा है। जो काम जितना फास्ट हो रहा है यानी उसका रेट जो है काम करने का रेट ज़्यादा है, यानी उसका पावर आपका क्या है, ज़्यादा है। तो रेट ऑफ डूइंग वर्क भी इसको बोलते हैं, या हमको, हम लोग यहाँ पे इसको डिफाइन ऐसे भी कर सकते हैं, rate at which energy produce और consume is called electric power, है ना। या ऐसे भी इसको यहाँ इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम्ड और produced per unit time is called electrical power, है ना। Electric power, electric energy consumed और प्रोड्यूस्ड और produced per unit time is called electric power. इसको हम लोग क्या बोल देंगे, इलेक्ट्रिक पावर। तो यहाँ से देखिए हमारा P इक्वल टू क्या हो गया, U by T, energy consume per unit time. और U का फॉर्मूला क्या था, I square R into T और डिवाइडेड बाई टी। तो यानी यहाँ से हमारा क्या आ गया, आई स्क्वायर आर। या V के फॉर्म में लिखें तो यानी V square by R into T और डिवाइडेड बाई टी, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर इंटू आर, है ना। अब बहुत डिफरेंट फॉर्म में लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए एक चीज़ और कर सकते हैं, आ, यहाँ यहीं से ले लीजिए, आई स्क्वायर आर है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं आई इंटू आई आर. तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, आई को ऐसे ही एज इट इज रहने दें और आई आर के लिए हम लोग क्या लेंगे, वी लेंगे। तो यानी जो है पी का फार्मूला क्या क्या हो गया, पावर आई स्क्वायर आर, या इसी को हम लोग V square R, ये sorry V square by R, है ना, वी स्क्वायर बाय आर, या इसी को हम लोग आई इंटू भी या भी इंटू आई भी कह सकते हैं।
है ना। और कभी-कभी देखते होंगे पावर दिया हुआ रहता है और टाइम दिया हुआ रहता है, एनर्जी निकालने का होता है, तो उस केस में जो हम लोग एनर्जी कंज्यूम या प्रोड्यूस कैसे निकालेंगे, पी इंटू टी। अगर पावर भी दिया हुआ और पावर दिया और टाइम दिया हुआ और पूछ रहा है कि एनर्जी कंज्यूम कितना होगा, तो हम लोग जो है यहाँ से देखिए U equal to cross multiply कर दीजिए इसको, तो you equal to क्या हो जाएगा, पी इंटू टी। अगर पावर और टाइम दिया हुआ और पूछ रहा है कि एनर्जी कंज्यूम या प्रोड्यूस कितना होगा, तब हम लोग जो है इस फॉर्मूले से उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये हमारा हो गया इलेक्ट्रिक पावर। अब देखिए हम लोग आते हैं इलेक्ट्रिकल यूनिट। इलेक्ट्रिकल यूनिट शॉर्ट में ई यू। घर में जो है हमारा जो बिजली बिल आता है वो इसी के आधार पे आता है ना। आ, जैसे मान लीजिए रीडिंग के जगह लिखा हो रहा था ना 200 यूनिट, 300 यूनिट, 400 यूनिट, और आपको पता रहता है कि एक यूनिट जो है उसका कॉस्ट कितना है ना। मान लीजिए कि एक यूनिट का कॉस्ट अगर 10 रुपया है और आपका रीडिंग जो है आया है 100 यूनिट, तो आप लोग जो है 100 से उसको क्या करेंगे, टोटल कितना जो है आपको पे करना पड़ेगा Electricity बिल, तो 100 इंटू टेन कर देंगे, यानी 1000 रुपया, है ना। तो अलग-अलग जगह जो है रेट अलग-अलग होता है। तो देखिए, तो इलेक्ट्रिक वो यूनिट होता क्या है ना, यानी कितना जूल जो है आप एनर्जी कंज्यूम कीजिएगा सो that की जो है, जो आपका मीटर है, जो रीडिंग है ना, आ, जो आपका जो है जहाँ पे आप रीडिंग लेते हैं मीटर से, है ना, वो आपका जो है एक यूनिट शो करे, आपका मीटर जो है 1 यूनिट शो करे। उसके लिए जो है कितना एनर्जी जो है आपका इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस कंज्यूम करेगा। तो देखिए, तो 1 इलेक्ट्रिकल यूनिट जो आपका होता है वो होता है 1 किलो वाट आवर, है ना। 1 किलो वाट आवर को हम लोग जो है क्या बोलते हैं, 1 इलेक्ट्रिकल यूनिट, है ना। और ये, ये यहाँ किलो वाट क्या है आपका आवर है, तो आप वाट देख के ये मत समझिएगा कि ये पावर क्या यूनिट है। 1 किलो वाट आवर ये यूनिट किसका है, एनर्जी का। It is a Unit, it is an unit of energy. ये हमारा किस चीज़ का यूनिट है? एनर्जी का यूनिट है। देखिए यहाँ पे अभी हम लोग देखे थे ना, P इक्वल टू लिखते हैं U बाय टी, तो यहाँ से U इक्वल टू हम लोग क्या लिखेंगे? P इंटू टी। और पावर का एसआई यूनिट क्या होता है? वाट, है ना। और टाइम का जो हमारा क्या होता है? सेकेंड। वाट इंटू सेकेंड को ही हम लोग क्या कहते हैं? जूल, क्योंकि जो है एनर्जी का एसआई यूनिट हमारा क्या होता है? जूल होता है। ये जो है हमारा क्या है? एनर्जी है, तो ये हमारा क्या हो गया? जूल हो गया। और वाट का इस, ये पावर का एसआई यूनिट वाट है ना। देखिए तो one electrical, one kilo watt hour को वन इलेक्ट्रिकल यूनिट बोलते हैं। तो किलो का मतलब होता है टेन पे पावर थ्री, है ना, तो टेन पे पावर थ्री वाट हो गया। आवर, आवर हमारा जो है एसआई सिस्टम में नहीं है, हमारा एसआई सिस्टम में जो टाइम को हम लोग किसमें मेजर करते हैं? सेकेंड में। तो आवर को हम लोग सेकेंड में कन्वर्ट कर लें, एक घंटा में कितना सेकेंड होता है? छत्तीस सौ सेकेंड। तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, छ थर्टी सिक्स हंड्रेड इंटू टेन पे power three into watt into second. और वाट इंटू सेकेंड क्या होता है? जूल होता है, तो है ना, तो ये कितना हो जाएगा? थर्टी इंटू टेन पे पावर थ्री जूल। ये इसको और साइंटिफिक फॉर्म में three point six into ten पे पावर सिक्स जूल, यानी इतना जूल आपका इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज या डोमेस्टिक अप्लायंसेज इतना जूल एनर्जी कंज्यूम होगा करेगा तो जो है रीडिंग कितना आएगा, मीटर में रीडिंग कितना आएगा? वन इलेक्ट्रिकल यूनिट। ये चीज़ समझ में आ गया आपका, है ना। और एसआई यूनिट ऑफ पावर क्या होता है? एसआई यूनिट ऑफ पावर देखिए you bye T हम लोग लिखते हैं, एनर्जी यानी यू क्या है? एनर्जी, एनर्जी का क्या होता है? जूल, और टाइम का सेकेंड, तो जूल पर सेकेंड। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? वाट, है ना, इसी को हम लोग वाट भी बोलते हैं। अब देखिए इससे रिलेटेड जो है हम लोग एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं, है ना। जैसे पहला क्वेश्चन है, An electric kettle is rated An electric kettle electric kettle is rated is rated 500 watt 220 volt, है ना, 500 watt 220 volt. It is used to heat it is used to heat water for 30 second. Calculate the heat produced, है ना, calculate the heat produced, है ना, calculate the heat produced. अब जो है ने एक क्वेश्चन और है, उसको भी हम लोग लिख लेते हैं, फिर दोनों क्वेश्चन को एक साथ ही करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है the rate of the rate of electricity in a town in a town is R S three per unit. एक यूनिट का तीन रुपया है। Calculate the cost of running, calculate the cost of running 80 watt fan, 80 watt fan for 10 hours, for 10 hours a day, 10 hours a day for the whole month of June, for the whole month of जूल, है ना। तो ये दो क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, an electric kettle is rated 500 watt 220 volt, it is use to heat water for 30 second, है ना। देखिए हम लोग कोई भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस खरीदने जाते हैं तो उसका जो है रेटिंग दिया हुआ रहता है ना। तो रेटिंग में बेसिकली हम लोग जो है दो चीज़ दिया हुआ रहता है, एक दिया हुआ रहता है कि उसका पावर कितना है और दूसरा वो किस वोल्टेज पे जो है इफ़िशियंट वर्क करेगा, है ना। यानी कौन सा वोल्टेज अप्लाई उसके अक्रॉस करें तो वो वर्क बेटर करेगा, सबसे अच्छा वर्क करेगा। तो जैसे मान लीजिए आपका इलेक्ट्रिक केटली यहाँ दिया हुआ है, वो उसका जो है रेटिंग, वोल्टेज रेटिंग कितना है 220 वोल्ट और पावर रेटिंग कितना है 500 वाट, है ना। फर्स्ट क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं, सॉल्यूशन, है ना। तो वोल्टेज रेटिंग हमारा कितना है 220 वोल्ट और पावर रेटिंग कितना है 500 वाट। देखिए इसका मतलब क्या है कि जो है अगर 220 वोल्ट अगर देंगे उस इलेक्ट्रिक केटली को तो उस वो जो है पावर जो है उसका रेट ऑफ एनर्जी कंज्यूम यानी जो वो होगा वो क्या होगा 500। यानी जो है अगर 220 वोल्ट, अ, इलेक्ट्रिक केटली को सप्लाई करेंगे तो वो जो है आपका जो सॉरी हीटर को, है ना, it is use to heat water. अगर 220 वोल्ट हम लोग सप्लाई करेंगे किसी इलेक्ट्रिक केटली को तो जो है वो एक सेकेंड में कितना जूल एनर्जी कंज्यूम करेगा, 500 जूल कंज्यूम करेगा। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं 500 जूल पर सेकेंड, है ना। अब कितना समय तक जो है पानी को हम लोग हीट कर रहे हैं, 30 सेकेंड तक हीट कर रहे हैं। करा कैलकुलेट हीट प्रोड्यूस। देखिए तो हीट प्रोड्यूस या इसी को यू भी लिखते हैं, इक्वल टू क्या होता है P into P into T. तो यहाँ से पी हमारा कितना है 500 और टी कितना है 30। तो ये देखिए हमारा क्या हो जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन और ये तीन जीरो, तो इतना जूल जो है हीट प्रोड्यूस होगा, है ना। इसको हम लोग ये भी कह सकते हैं फिफ्टीन इंटू टेन पे पावर थ्री जूल, और टेन पे पावर थ्री को किलो बोलते हैं, तो यानी फिफ्टीन किलो जूल इतना एनर्जी जो है क्या होगा कंज्यूम करेगा अगर 30 सेकेंड तक इलेक्ट्रिक केटली को हम लोग यूज करते हैं वाटर को हीट करने के लिए। ये पावर रेटिंग का मतलब समझ गए ना। पावर रेटिंग का मतलब है कि अगर 220 वोल्ट अगर सब आ, इसके सप्लाई करते हैं इलेक्ट्रिक केटली को तो वो एक सेकेंड में 500 जूल जो है एनर्जी कंज्यूम करेगा। एक सेकेंड में 500 तो दो सेकेंड में कितना जूल, 1000 जूल।
है ना। उसी तरह से जो है अगर इसको जो यूनिटरी मेथड से भी हम लोग बना सकते थे, एक सेकेंड में 500 जूल, है ना, तो दो सेकेंड में जो है एक हज़ार जूल, उसी तरह से तीस सेकेंड में कितना हज़ार जूल, पंद्रह हज़ार जूल, है ना, जिसको फिफ्टीन किलो, किलो जूल भी बोल रहे हैं हम लोग। तो ये हमारा वोल्टेज रेटिंग, ये हमारा पावर रेटिंग दिया। और नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो, the rate of electricity in a town is R S three per unit. Per unit मतलब इलेक्ट्रिकल यूनिट, है ना, यानी जो है कितना रेट क्या है, थ्री पर इलेक्ट्रिकल यूनिट, है ना। The cost of running eighty watt fan, है ना, आ, जो फैन है वो हमारा कितना वाट का है, एट्टी वाट का है, इसका पावर हमारा कितना है, एट्टी वाट का है। और कितना घंटा ये चलता है, टेन आवर्स एक दिन में, है ना, टेन आवर्स पर डे। और कितना दिन तक, पूरा होल मंथ ऑफ जून, है ना। तो जून आपका जो है जनवरी, है ना, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, है ना, मई जून, जून आपका कितना थर्टी डेज का होता है। तो सबसे पहले जो है हम लोग जो है अगर यूनिट निकाल लें, है ना, कि एक फैन है जिसका पावर कितना है, एट्टी वाट है ना, तो ये जो है एक महीने में कितना एनर्जी कंज्यूम करेगा, पूरे जून महीने में एनर्जी कितना कंज्यूम करेगा। अगर हम लोग ये निकाल लेते हैं कि जो है कोई फ़ैन जो है अगर डेली दस घंटा चलता है, तीस दिन में कितना एनर्जी कंज्यूम करेगा, अगर हम लोग ये निकाल लेते हैं तो वहाँ से हमारा इलेक्ट्रिकल यूनिट निकल जाएगा। और एक इलेक्ट्रिकल यूनिट का जो है चार्ज कितना लगता है, तीन रुपया, तो उसी हिसाब से हम लोग निकाल लेंगे, है ना। तो देखिए एक दिन में जो है कितना घंटा होता है, चौबीस, ये एक दिन में जो है, है ना, यहाँ पे हम लोग जो है पहले एनर्जी निकाल रहे हैं, तो एनर्जी ई या इसको यू से भी डिनोट करते हैं, तो ये हमारा क्या है, पी इंटू टी। तो पी हमारा कितना है, एट्टी वाट, और टोटल टाइम देखिए टेन आवर्स, ये तो एक दिन में, टोटल थर्टी डेज है तो कितना, टेन आवर्स इंटू थर्टी, यानी जो है अगर हम लोग टोटल टाइम की बात करें, टोटल टाइम कितना देर फैन जो है मतलब आपका रनिंग में है, total time of running of fan, रनिंग ऑफ फैन, तो ये हमारा देखिए कितना आ जाएगा, टेन इंटू थर्टी आवर्स, यानी जो है तीन सौ, तीन सौ घंटा जो है वो फैन हमारा क्या हो रहा है, यूज में है। और हमारा जो है प-, ये क्या है, एट्टी वाट, पावर कितना है, एट्टी वाट, यानी जो है एक सेकेंड में एट्टी जूल एनर्जी कंज्यूम करा। तो टोटल एनर्जी हम लोग कितना हो जाएगा, एट्टी इंटू और ये हमारा तीन सौ आवर्स है ना। तो इसको हम लोग देखिए ऐसे भी लिख सकते हैं, एट इंटू टेन पे पावर थ्री है ना वाट, इसको वाट के हीटर में लिख देते हैं, पावर को हम लोग वाट लिखते हैं ना, watt into ten hours into thirty. तो यहाँ पे जो है हम लोग इसको लिख सकते हैं eighty watt into three hundred hours. और इसको और हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए ए, एट इंटू थ्री इंटू टेन पे पावर थ्री वाट आवर्स है ना, वाट आवर, आवर के लिए एच, वाट के लिए डब्लू। तो ये हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर और टेन पे पावर थ्री को किलो और ये वाट आवर। और वन किलो वाट आवर हमारा क्या होता है, एक यूनिट होता है। तो टोटल यूनिट कितना हो गया, एक यूनिट कितना के बराबर होता है, वन किलो वाट आवर। तो यहाँ ट्वेंटी फोर किलो वाट आवर है, तो ये जो है हमारा कितना हो गया ट्वेंटी फोर यूनिट। तो कॉस्ट टोटल कितना हो जाएगा, टोटल कॉस्ट इक्वल टू एक यूनिट का तीन रुपया है ना, तो चौबीस यूनिट का कितना, चार थे बारह दो हासिल एक तीन छः एक सात बहत्तर रुपया है ना। तो आपको जो है कितना पे करना पड़ेगा, बहत्तर है एक क्वेश्चन। तो पहले सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एनर्जी कितना कंज्यूम कर रहा है उसको निकाल लेंगे, किस फॉर्म में, किलो वाट आवर के फॉर्म में, क्योंकि हम लोग जानते हैं वन किलो वाट आवर आपका क्या होता है, वन इलेक्ट्रिकल यूनिट होता है। इसलिए हम लोग को सुविधा होगा अगर किलो वाट आवर के फॉर्म में एनर्जी को निकाल लें तो यूनिट निकालने में हमको आसानी होगा, टोटल इलेक्ट्रिकल यूनिट कितना हो जाएगा वो आसानी होगा। तो यहाँ पे देखिए हमको हमारा एनर्जी कितना निकला किलो वाट आवर के फॉर्म में, ट्वेंटी फोर किलो वाट आवर है ना। तो एक वन किलो वाट आवर जो एक यूनिट होता है, तो ट्वेंटी फोर किलो वाट आवर कितना हो गया, ट्वेंटी यूनिट हो गया, ये ट्वेंटी फोर यूनिट हो गया। और एक यूनिट का कॉस्ट कितना पड़ता है, तीन रुपया, तो टोटल कॉस्ट यहाँ पे कितना हो गया, बहत्तर रुपया।